बारह हजार साल पुराना है ऋग्वेद, जानिए हिंदू धर्म क्या है। नमस्कार, मैं हूं Dr Sripati Tripathi. हिंदू धर्म के धर्म ग्रंथ को श्रुति और स्मृति के अंतर्गत रखा जाता है। श्रुति अर्थात वेद। वेदों के प्रमुख चार विभाग हैं, ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद और अथर्ववेद। वेदों का ही हिस्सा उपनिषद है। वर्तमान में ऋग्वेद के दस, कृष्ण यजुर्वेद के बत्तीस, सामवेद के सोलह, अथर्ववेद के इकतीस उपनिषद उपलब्ध माने गए हैं। वेदों को आधार बनाकर ही स्मृति ग्रंथों की रचना हुई, जैसे अठारह पुराण प्रमुख हैं, अठारह स्मृतियां वेदों से निकली हुई, कई सूत्र ग्रंथ, महाभारत, रामायण आदि ग्रंथ हैं। गीता महाभारत का ही एक हिस्सा है। गीता को वेदों और उपनिषदों का सार माना गया है, इसीलिए वेद उपनिषद के बाद उससे भी धर्म ग्रंथ की श्रेणी में रखा गया है। मतलब यह है कि मात्र वेद, उपनिषद और गीता ही धर्म ग्रंथ है। हिंदू धर्म के अनुसार ईश्वर एक ही है, दूसरा कोई ईश्वर नहीं है, जिसे ब्रह्म, परब्रह्म, परमेश्वर, परमात्मा आदि कहा गया है। ईश्वर को सगुण और निर्गुण, साकार या निराकार रूप में भिन्न भिन्न तरीके से व्यक्त किया गया है। ईश्वर के अलावा कई देवी देवताओं को पूजने का प्रचलन है। इसके अलावा भगवान राम, कृष्ण आदि को पूजनीय माना गया है। पितृ और सिद्ध संत को भी महान माना गया है। हिंदुओं के तीन प्रमुख देवता हैं, ब्रह्मा, विष्णु और शिव, और तीनों प्रमुख देवी सरस्वती, लक्ष्मी और पार्वती हैं। दुर्गा, काली, भैरव, गणपति, कार्तिकेय और आदित्य की पूजा का प्रचलन भी कालांतर से है। हिंदू धर्म के अनुसार ईश्वर तक पहुंचने के कई रास्ते हैं, उनमें से एक मूर्ति पूजा भी है, लेकिन अधिकतर ज्ञानी निराकार ईश्वर के ही गुणगान करते हैं। हिंदू धर्म में सृष्टि के दो सिद्धांत प्रचलित हैं, पहला वैदिक और दूसरा पौराणिक। वैदिक में यह स्पष्ट पंचकोशों और आठ तत्वों वाली है। पंचकोश अन्नमय, प्राणमय, मनोमय, विज्ञानमय मन और आनंदमय। उक्त कोश में ही आठ तत्व हैं, जैसे अनंत, महत, अंधकार, आकाश, वायु, अग्नि, जल, पृथ्वी। प्रकृति से महत, महत से अहंकार, अहंकार से मन और इंद्रियां तथा पांच तन्मात्रा और पंच महाभूतों का जन्म हुआ। पृथ्वी, जल, वायु, अग्नि, आकाश, मन, बुद्धि और अहंकार, यह पृथ्वी के आठ तत्व हैं। इन्हीं के आधार पर पुराणों में सप्तलोक का उल्लेख मिलता है। ये सप्तलोक है भूमि, आकाश और स्वर्ग। इन्हें मृत्युलोक या त्रैलोक कहा गया है, जहां उत्पत्ति, पालन और प्रलय चलता रहता है। इसे कृतलोक कहा गया है। उक्त तीनों लोकों के ऊपर महर्लोक है, जो उक्त तीनों लोकों की स्थिति से प्रभावित होता है, किंतु वहां उत्पत्ति, पालन और प्रलय जैसा कुछ नहीं, क्योंकि वहां ग्रह या नक्षत्र जैसा कुछ भी नहीं है। उसके भी ऊपर जन, तप और सत्यलोक तीनों अब तक लोक कहलाते हैं। रुक जाइए, नीचे लाइए और लाइए, हाँ रुक जाइए। सत्यलोक तीनों अकृतक लोक कहलाते हैं, अर्थात जिनका उत्पत्ति, पालन और प्रलय से कोई संबंध नहीं है, न ही वो अंधकार और प्रकाश से वृद्ध है, वरन वह अनंत, असीमित और अपरिमेय आनंदपूर्ण है। श्रेष्ठ आत्माएं पुनः सत्यलोक में चली जाती हैं, बाकी सभी त्रैलोक्य में जन्म और मृत्यु के चक्र में चलती रहती हैं। जैसे समुद्र का जल बादल बन जाता है, फिर बादल बरसकर पुनः समुद्र में जाता है, जैसे बर्फ जमकर फिर पिघल जाता है, ऐसे ही निरंतर चलायमान रहता है। अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, शेयर करें और ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट्स करें। तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। नमस्कार, जय श्री कृष्णा।